एक कैदी जिसको अदालत ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी, उसकी पत्नी अदालत में तीन महीने से चक्कर काट रही थी कि हमारे पति को जेल से बाहर निकाल दीजिए क्योंकि हमको मां बनना है। तमाम दलील अदालत में पेश की गई और अंततः हाई कोर्ट ने कहा कि इन तमाम दलीलों पर हम अपना आंख बंद नहीं कर सकते। किसी को सजा मिली है वो अलग बात है, लेकिन उसको भी सम्मानजनक जीवन जीने का अधिकार है। और इसके साथ हाई कोर्ट ने कहा कि पंद्रह दिनों का पैरोल हम आपको देते हैं और जेल प्रशासन को आदेश दिया, डीजी को आदेश दिया कि एक सप्ताह के भीतर आप इस पर आदेश जारी कीजिए। मतलब कि पिता बनने के लिए उस आदमी को, उस कैदी को हाई कोर्ट ने कहा कि इसको पैरोल पर भेजिए, भले ही इसको आजीवन कारावास की सजा हुई है। जब कहानी सामने आती है तो इस पर खूब चर्चा होती है। यह अपने आप में थोड़ा हैरान कर देने वाला मामला भी है कि किसी आदमी को पिता बनना है, वो चाहता है कि उसका बेटा इस दुनिया में आए और इसके लिए हाई कोर्ट या इस देश की अदालत उसको पैरोल देती है। आगे हम इसी के बारे में आपको बताएंगे, सारी कहानी सुनाएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। कहा जाता है कि कोई भी कानून तब तक ठीक होता है जब तक वो मानवता को समझे। अगर मानवता को भुला दिया जाए तो फिर कानून का कोई मतलब नहीं रहता। केरल की पूरी की पूरी कहानी है। केरल हाई कोर्ट ने मानवता के नाते जो फैसला दिया, अब उस पर चर्चा हो रही है। होता क्या है कि एक आदमी को उम्र कैद की सजा सुनाई गई होती है, आजीवन कारावास, उसका पूरा जीवन जेल में ही बीतना होता है, लेकिन उसकी पत्नी तीन महीने से अस्पताल का कागज लेकर, डॉक्यूमेंट लेकर अलग-अलग अदालतों का चक्कर काट रही थी। वह हाई कोर्ट में जाती है, केरल हाई कोर्ट में जाकर दलील देती है, कहती है कि मेरे भी बेटे का अधिकार है कि मेरा कोई बेटा हो, मेरा बेटा इस दुनिया में आए और इसके लिए मुझे मेरे पति की जरूरत है। वह महिला कहती है कि आईवीएफ के जरिए हम बेटा लाना इस दुनिया में चाहते हैं और उसके इलाज के लिए पहले और उस पूरे के पूरे प्रोसेस को पूरा करने के लिए पति का लंबा वक्त के लिए पैरोल मिलना जरूरी है। अदालत जब पत्नी दलील देती है तो उसका पूरा डॉक्यूमेंट एक एक करके देखता है, पढ़ता है और इसके बाद अदालत फैसला देता है कि इन तमाम दलीलों पर हम आंख बंद नहीं रख सकते। हर प्रकार के दलीलों पर बिना सत्यता जाने आंख बंद नहीं किया जाना चाहिए। और इसके बाद हाई कोर्ट कहता है कि लड़के के लिए, आपका बेटा इस दुनिया में आए इसके लिए आपके पति को पंद्रह दिन की पैरोल दी जाती है। मतलब कि पंद्रह दिन के लिए जेल से बाहर उसको निकाला जाता है। इसके बाद पत्नी कहती है कि तीन महीने का पूरा का पूरा प्रोसेस होता है, पहले पति का ट्रीटमेंट होगा अस्पताल में और इसके बाद पत्नी कहती है कि उसके बाद जो आईवीएफ के जरिए बच्चा होता है उस बच्चे के लिए पूरा का पूरा ट्रीटमेंट चलेगा। और इसके बाद हाई कोर्ट अब आगे और इस पर सुनवाई करेगा, लेकिन फिलहाल पंद्रह दिनों की पैरोल को उसने आदेश दे दिया, कहा कि पंद्रह दिनों की पैरोल दी जाए। और इसी के साथ उसने टिप्पणी की कि सम्मानजनक जीवन जीने का अधिकार सभी को है। हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया उस फैसले की जमकर चर्चा हो रही है। मानवता के नाते, इंसानियत के नाते इस पर विशेष तौर पर चर्चा हो रही है। बाकी अब आगे देखिए कि और क्या कुछ होता है और क्या कुछ अपडेट आता है। आगे जो भी तमाम जानकारी आएगी, जो भी अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।